नमस्कार वेब बारता में आपका स्वागट है मेरे गले पर छुरी रख दो तो भी भारत माता की जय नहीं बोलूगा वेब बारता में आज हम अफदुदीन ओवेसी के इसी बयान पर चर्चा करेंगे हमारे साथ है वेब दुनिया के संपादक जरीब कर्णिक जी जरीब जी भारत माता की जय बोलने पर किसी को क्यों आपत्ती हो सकती है तेकि मुझे लगता है कि इस आपत्ती से बड़ी बात है कि पूर्णतर राजनीतिक बयान है असदुदी नवेसी किस तरह की राजनीति करते हैं किस तरह के बयान देते हैं किस से छुपा नहीं है और ये बयान इस तरह के उन्हें पहली बार नहीं दिये सभी ने इसकी बहुत निंदा की है मुझे लगता है कि उनको जो एक करारा जवाब मिलना चाहिये था वो तो राज्यसभा सांसद और कवी लेखा जावेद एक्तर साब ने दे ही दिया है उन्हों राज्यसभा में भारत माता की जाय के नारे लगा कर ये कह दिया है कि ना केवल असदुदी नौवेसी ने जो कहा उसकी निन्ना होनी चाहिए मजमत होनी चाहिए बलकि उन्होंने ये भी कहा कि असदुदी नौवेसी कोई पूरे राष्टर के नेता नहीं है या वो अपने आपको अगर पूरे मुस्लिम समाज का नेता समझते होंगे तो वो पूरे मुस्लिमों के भी प्रतिनीदी नहीं है उन्होंने ये अपनी बात अपने स्तर पर कही है दुर्वा की पूर्ण है क्योंकि दरसल भारत माता की जय का जो नारा है के वर पतिक है कि आप अपने राष्टर की जय कर रहे हैं आप अपने राष्टर की जय दूसरे तरीके से करना चाहते हैं काभी स्वागत है हाना कि मैं जरूर कहूंगा कि बाद में असदुदीन ओवेसी ने जय हिंद कहा है तो हमें अब इस बहस में नहीं पढ़ना चाहिए कि जय हिंद कहने वाला राष्टर भक्त है कि भारत माता की जय कहने वाला राष्टर भक्त है बहस इस बात पर होनी करना मुझे लगता है हमारे लिए बड़ी चुनोती है जो असा दुदीन ओवेसी ने कहा है वो निश्चित तोर पर गलत बयान है उसकी निंदा की जानी चाहिए और मुझे लगता है कि वो किसी रास्टरवाद या देश की सम्मान से आगे जाकर उस पर कोई हमला करनी के बज करना क्योंकि हमने देखा किस तरह के लोग थे उनकी सभा में और किस तरह की तालिया बजी उनकी इस बात पर तो जो कह रहे थे उस बात पर कर सामने खड़े लोग तालिया बजा रहे हैं तो हमें दरसल सारे रास्टर को इस बात के लिए शिक्षित करना जागरू करना ज़ वोड़े रखे हुए है तो जैनी पर राष्ट्रवाद को किस तरह परिवेशित करेंगे ये मुझे लगता है आज के समय का एक बड़ा सवाल बनके उब रहा है क्योंकि हम जिस तरह से जैनियू की घटना देख रहे हैं उसके बात से लेकर राष्ट्रवाद पर बहुत लंब जाये वो सिंदु घाटी की सब्वेता हो मोहन जोडोर हडपा की सब्वेता हो रोम का समराज्य हो या इसके बाद जो अलग-अलग छोटी सब्वेता हैं विक्सित हुई है और उनकी खोच की गई और उनके बारे में जानकर ये अस्तित्तु में उसके बाद हमने दिखा कि बहुत लंबा समय जो रहा वो राजी शाही का रहा राजी सत्ता का रहा और जो राजा था वही राश्वर था जो राजा था वही राज्य था जो राजा था वही शासक था राजा और शासक के होने के इस पूरी घटना के बीच में योरोप में एक नए सिध्धान्त का उद जरसल रोमन सामराज्य के एक राजा था कॉंटेस्टाइन करके उसने जब इसाई धर्म अपना लिया था उसके बाद से तो इसाई धर्म का पचार और प्रसार भी बढ़ा और वहाँ जाकर धर्म राज्य और राश्ट्र के बीच की जो तमाम अधारनाय थी वो आपस में पीच में एक नई भावना का उदगम हुआ उदय हुआ और दरसल एक लेटिन का शब्द है नैशियो उस नैशियो सब्द से बना है नेशन और उस नेशन से ही राश्ट जिसको हम इन्दी में जानते हैं राश्ट की अवधारना की उदपत्ती हुई है नैशियो का रथ है उदगम या जन्म या किसी चीज की उदपत्ती होना तो हम समझ सकते हैं कि यह जो भावना का उदय हुआ था जिसमें नेशन के एक कौनसेट पर एक विचारधारा पर काम शुरू हुआ था अब इस राश्टरवाद की जो पूरी अवधारना है इसको लेकर भी बहुत सारे मतमतांतर हैं सबसे दिल्चस्प पहलू यह है कि जिस राश्टरवाद के उपर जवारलाल नेरु विश्विध्याले के प्रांगन से बड़े बड़े सवालिया निशान उचाले गए हैं और यह माना गया है कि यहाँ पर सारे वामपंती विचारधारा के मार्क्सवादी व मैं नहीं कि हम सारे सिध्धानतों का यहाँ पर विस्तार से वरनन करें लेकिन मैं वेब वारता के अपने शोताओं और दर्शकों की जानकरी के लिए जरूर जो हम गूगल पर ढ़कर ढूंडे तो वीकीपीडिया में राश्टरवाद की परिभाशा मिलती उसको पढ़कर स राश्टरवाद लोगों के किसी समू की उस आस्था का नाम है जिसके तहत वे खुद को साजा इतिहास, परंपरा, भाशा, जातियता और संस्रती के आधार पर एक जुट मानते हैं इन्ही बंदनों के कारण वे इस निशकर्ष पर पहुंचते हैं कि उन्हें आत्म दिरने के आधार पर अपने संप्रभू, राजनितिक, समुदाय, राश्टर की स्थापना करने का आधार है और जो भी राश्टर बनता है तो इसके आगे फिर राश्टर राज्य बनता है और राज्य उस राश्टरवाद की अवधारना को आगे बढ़ाता है परिभाषा की इस गंभीरता में हम जाएं भी हाला कि ये एकमात्र और प्रचलित परिभाषा नहीं है राष्टरवाद की लेकिन इसको हम गंभीरता से देखें तो भारत में राष्टर और राष्टरवाद का उड़े लोग कहते हैं कि यूरोप से आया और उसके बाद भारत ने अपनाया लेकिन हम हमारे इतियास में जाएं तो जम्बूद्वी भारत खंडे जम्बूद्वी पे हमारे प्राचीन इतियास के वेदों के रिचाओं में और श्लोकों में मिलता है तो भारत वर्ष की अवधारना जो है वो प्राचीन है लेकिन बीच का एक लंबा इतियास जो दुनिया ने देखा वो हमने भी देखा राजियरेजवाणों का शास्कों का इतियास था जो अपने आपको भारत के रूप में नहीं संचालित कर रहे थे हम ये जरूर देखते हैं कि अशोक के समय का जो भारत था वो जरूर उतना बड़ा विस्टार लिये वे था ये माना जाता है लेकिन उसके बाद वापिस रियासतों और शास्कों का दौर आया और उसके बाद मगलकाल आया मगलों ने छोटे छोटी जो राज्यों रियासत हम अच्छे से जानते हैं इसके बाद दरसल वो जो भिखरा हुआ भारत वर्ष था उसको राष्ट्र और राज्य के रूप में स्थापित किया गया था आजादी के दिन 15 अगस्त 1947 को जब तमाम रियासतों का और राज्यों का मिलन इस भारत राष्ट्र के रूप में हुआ अब सवाल यह है कि एक पल के लिए जो कि हाला कि आसान नहीं एक पल के लिए हम पुराने सारे इतिहास को राष्ट्रवाद की परिकल्पना को राष्ट्रवाद की परिभाशा को अवधारना को हटा भी दें तो आप यह सोच कर देखिये कि जो 15 अगस्त 1947 को नक्षा उभर क सामने आया है उसके विवाद विवादी दिस्से छोड़ दीजिए पाकिस्तान बना आगे चल कर बांगला वो छोड़ दीजिए लेकिन जो भारत बना वो तमाम विविद राज्यों का जो एक गड़बंदन है जो संग है उस संग को जब हम देखते हैं करास्टर के रूप में तो हमें ये सारी जो परिभाशा हैं वो खुद को हर जगे हर कोने पर परिभाशित करती मिलती है कि एक साजा संस्कृति एक साजा विरासत को हम आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं बलकि एक ऐसी संस्कृति जो बहतिवी नदी के समाने जिसमें छोटी साहिक नदी आगर आकर मिली हमने देखा कि मुगलों का एक लंबा इतियास और विवादी इतियास भी लेकिन मुगल सब्विता को जिस तरीके से हिंदुस्तान ने अपना उतना तो शायद जहां से अरब राज्यों से मुगल नहां पर आये थे या तुर्कमेनिस्तान से आये थे वहाँ पर भी अपनाया गया तो एक ऐसी विशाल उदात परंपरा जिसने तमाम अपने भीतर आने वाली संस्कृतियों का भी समावेश किया हो और उसको मिलाकर एक राष्ट्र बनाया हो और आप बताई कि इसके अलावा और उपाय क्या था क्या हम फिर से उन छोटे छोटे राज्यों औ हम आपस में लड़ते रहते क्या हमको वो समय ठीक लगता जब हम मद्रप्रदेश से आंद्रप्रदेश जाने के लिए वीजा और पासपोर्ट की जरूत पड़ती क्या वो समय हमें ठीक लगता जब हमें दिल्ली से तमिलनाडू का सफर करने के लिए तमेम कठनाईयों का सा परिकलपना को चाय थोड़े संशिफ शरूप में ही सही अगर स्थापित करने की कोशिश की थी तो इस भारत के लिए इस भारत की साजा संस्कृति और विरासत के समवहा कि इस देश के नागरिकों के लिए इस से बहतर कोई और परिकलपना नहीं हो सकती पुराने इत्यास को अगर उस परिकलपना को लोग नहीं मान रहे हैं जो कि एक समविधान के जरिये भी बंदी हुई ये आपस में तो फिर मुझे लगता है कि फिर ओवे सी जैसे लोग उस पूरी परिकलपना पर चोट कर रहे हैं जिससे के जरिये इस भारत राश्टर का उदय हुआ है जो लो तो आप विध्वन्स के उधारनों को देकर पूरे के पूरे राश्टवात कोई गलत ठहराने लगेंगे तो ये तो हुई बात हो गई कि इस तरह है अगर आपके बाल साफ करकर आपको बहुत अच्छे से दाड़ी बनाकर प्रस्तुत कर रहा है सामने तो उसी उस तरह का ब भयावद दौर से गुजर रहे हैं जहां पर परिभाशा हैं विचारधारा हैं आपस में बुरी तरह गुत्थम गुत्ता हो गई हैं इससे बाहर निकालने के लिए एक स्पष्ट सीधे चिंदन की बहुत जरुवत है हम सोच कर देखें कि हम जो कह रहे हैं वो हमें किस करचसमें हम गुजरे हैं भारत ने एक राष्टर के रूप में जिस तरीकी का विकास किया हू biri हमारे प्रलोस के पाकिस्तान में और पडलोस के बंगलादेश में क्यों नहीं उगा म्यामार में बर्मा में अब जाकर एक ऐसा राष्ट्रपती चुना जा सका है जो कि सेना से नहीं आता हो क्या हम चाहते हैं कि हमारा भारत भी उसी तरह के के अंदकार में भविशक्यों और चले जाए मुझे लगता है यह जो विचारक हैं यह किताबें पढ़कर ठेवरियों को सिधानतों को उठाकर व्यावारी जीवन से कट कर इस तरह की बाते कर रहे हैं जो इस राष्ट्र के विखास के लिए बहुत घहतक हैं इन परिभाशाओं को इस तरह के बयानों को रोका जाना और उसमें सही विचार को रोपित करना बहुत जरूरी है राष्ट्रवाद की परिकल्पना ने इस राष्ट्र को एक उदात्तो सुरूप में बनाये रखने के लिए सम्विधान में तमाम तरह की व्यवस्थाएं की गई है और वो इतना लचिला भी है सम्विधान की उसमें हमने संचोधन भी किये हैं लेकिन उनका सम्मान मनाये रखना उस राष्ट्र की अवधालना को सही रूप में लोगों के भीतर पुष्पित और पलवित करना यहां हम थोड़े चूग गए हैं बयान की अगली वार फिर किसी नए विशे पर चर्चा करेंगे नमस्कार